आज देश के सबसे बड़े प्रदेश उत्त्र प्रदेश में हो रहे हाहकार, अनाचार, हत्या, डकैती, गुंड़ई, कबजे और संग्ठित अपराद उसको लेकर अब आपके बीच में उपस्थित हुए हैं, भारतिय जनता पारिटी के शाशन में उत्तर प्रदेश, अब अपराद प्रदेश बन गया है शिरी आदित्यनाथ, बनाम अजे सिंग बिष्ट जी की सरकार, अब केवल प्रदेश में हो रही हत्याएं, अबोध बेटियों और बच्चियों से बलातकार, गुंडागर्दी, डकैती, चोरी, कबजे, संग्ठित अपराद, और सब कुछ सरकार के सरक्षन में उसके लिए जानी जाती है, उत्रप्रदेश में लगता है, कि समीधान और कानून का नहीं, अपराद का शाशन है, जिस परकार से 17 चुलाई 2019 को, मुर्तिया गाउं सोन भद्र में, तीन महिलाउं सहित, दस आदिवासी परिवारों के लोगों की दिन दाडे, दोसो व्यक्तियों द्वारा, बंदूकें भाले लाशिया लेकर, जिस परकार से उन्होंने आक्रमन कर, दस आदिवासीों की हत्या की 28 को चोटे पहुंचाई, ये दिखाता है, कि संग्ठित अपराद, आदित्यनाथ जी उरुफ अजय सिंग बिश्च जी की नाक के तले उनकी इशारे से पनप रहा है, और आज जब, अखिल भारतिये कॉंग्रेस कमेटी की महा सचिव श्रिमती प्रियांका गांधी जी, उन आदिवासी परिवारों के, जिन्होंने दस दस परिवार जन खोए, उस दुर्दान्थ आतंग की हमले में, उनके आसू पहुँचने के लिए गई थी, तो बज़ाए अपरादियों को सजा देने के, अधित्यनाद सरकार ने अपनी कुरूरता और अपराद का सरक्षन का परीचे देते हुए, कॉंग्रेस की महासचीफ श्रिमती प्रियांका गांधी जी को गिरफतार कर रखा है। दोस्तों, इस देश के नागरिक जानना चाहते हैं। क्या अपराद से पीडित लोगों के आसू पहुँचना अब इस देश में अपराद है। क्या तीन लोगों के साथ चौतिस श्रिमती प्रियांका गांधी स्व्यम उनके साथ कानून की अनुपालना में दारा 144 का उलंगन किये बगैर उन परिवारों के पास जाकर मिलना अब अपराद बन गया है। क्या गुन्डगर्दी, दबंगई, गुन्डई, जमीनों पर कबजे और संग्धित अपराद उनका बोलवाला चलेगा या उत्तरप्रदेश में कानून का शाषन चलेगा। क्या उत्तरप्रदेश में अब विपक्ष के नेताओं के जाने पर पाबंदी है क्योंकि सब मौलिक अधिकार उत्तरप्रदेश से अब खारिज किये जा चुके हैं। क्या उत्तरप्रदेश में अपरादियों को सजा देने की बज़ाए विपक्ष के नेताओं को जेल की सलाखों के पीछे रखा जाएगा ताकि कोई जनता की आवाज न उठाई आ सके। श्रिमती प्रियंका गांधी जी आज मुझफफर पूर से केवल सोन भतर जाना चाहती थी। कोई पाबंदी किसी कानून का उलंगन नहीं धारा 144 भी है तो पांच लोगों से जादा हो तो धारा 144 का उलंगन होगा। उन्होंने सम्वेदन शील रवया दिखाते हुए कहा कि मैं केवल तीन लोगों को अपने साथ लेकर जाऊंगी। उसके बावजूद भी पुलिस के अधिकारी कहते हैं हमें उपर से आदेश आया है वो आदेश अमित शाह जी का है नरिंद्र मोदी जी का है आदितनाथ जी का है वो किसका आदेश है। वो आदेश कानून और समिधान का है या उन लोगों का है जो सत्ता के नशे में भाजप्ता की सरकार चला रहे हैं उत्तर प्रदेश में और विपक्ष के नेताओं को गरीबों के आदिवासियों के पीडितों के जिन्होंने परिवार के दस दस जन खोए हैं उनके आसू पो बंगन हो रहा ना धारए 144 का उलंगन हो रहा ना किसी परकार का वहाँ जलसा जलूस कॉंगरेस पार्टी के साथी कर रहे शिर्मती प्रयांका गांधी कर रही तो फिर किस कारण से ऐस सुभह से अब तक अन्हें चुनार गेस्ट हाउस के अंदर नजर बंगतर पुलिस की कस स्ट्रडी के अंदर रखा गया है क्या मानवी और मुलिक अधिकारों का इस परकार से उलंगन होगा क्योंकि अधित्यनाथ जी और मोदी जी की सरकार है और अमित्षा जी अब ग्देश के ग्रेह मंत्री बन गए है दोस्तों सचाई ये है कि जब से माननिय अधित्यनाथ जी और अजय सिंग बिश्ची मुख्यमंत्री बने हैं और भाजप्पा की सरकार बनी है आए दिन भारतिय जनता पार्टी की सरकार में दबंगई गुंडई हत्या बलातकार उसकी अने को घटना हो चुकी यहां तक कि उत्तर परदेश की पुलिस भी भाजप्पाई गुंडों से सुरक्षित नहीं हमने देखा था किस प्रकार से सरकार के गठन के साथ ही भाजप्पा के गुंडों ने सुप्रिंडेंडेंट और पुलिस लव कुमार के घर पर उनके बुड़े माबाप और धरम पत्नी और बच्चे जहां मवजूद थे हमला बोला था। पूरे देश ने देखा कि किस प्रकार से गुंडों के दुवारा इंस्पेकटर सुबोद सिंग की दिन दाण के उत्तर पर देश के प्रकार से सरकार का कोई शाशन बचा नहीं इसलिए गुंडों ने एक S.ड.म क जिसमें भारतिय जन्ता पार्टी के विधायक भी शामिल थे उनका दिन दाड़े अपमान किया था टेलिविजन चैनल्स ने बाकाइदा उसका वीडियो दिखाया था सेंगर नाम के विधायक जो सगे हैं श्री आदित्यनाथ जी के लगते ऐसा प्रतीत होता वो तो अब जोर जबरदस्ती के प्रतिबिम्ब बन गए हैं पूरे देश के अंदर जब जेल में उयूपी में पिस्तोलें लहराई जाती हैं तो भाजप्पा की सरकार कहती है के ये मिट्टी के तमचे हैं हाल में हमने ये भी देखा के बीजेपी विधायक देविंदर राजपूत जी के बेटे यश्वीर राजपूत ने किस प्रकार से सोरों पुलिस चोकी के इंचार्ज को तो वहाँ खाट पर ही बांदिया और घसीट कर ले जाने तक का प्रियास किया बदायू रेप केस आज भी रॉंग्टे खड़ी कर देता है बार काउंसिल की उत्तर प्रदेश की अध्यक्ष दरवेश यादव जी की किस प्रकार से दिन्दाडे हत्या हुई यह पूरे देश ने देखा और अलिगड में तो एक महीला बीडी सी अधिकारी को जिन्दा जला दिया बरेली में महीला हॉंगड को ही जिन्दा जला दिया मुझफर नगर जो दो बहनों के साथ बेटियों के साथ बलातकार हुआ उसने पूरे देश की आतमा को चलनी कर दिया उत्तरप्रदेश में आए दिन सेकडों की संक्या में हजारों की संक्या में अफराध होते हैं और आदित्यनाथ जी आप तुगलक की तरह कान के नीचे उंगली रखकर आप बैठे हैं आप सोच भी नहीं रहे ये देखिए उत्तर प्रदेश की कहानी 18 जुलाई 2019 को उत्तर प्रदेश चेही जो संसद हैं श्रिमती स्मृती इरानी जी उन्होंने संसद के पटल पर ये जवाब दिया मैं आपको इसकी एक प्रतिलिपी भेज रहा हूं और उन्होंने बताया कि 10,531 दुबारा नोट करिए 10,531 बलादकार या बलादकार की कोशिश की घटनाओं में से 6,987 यानि लगबग 7,000 अकेले उत्तर प्रदेश में होती है यानि कुल बलादकार और बलादकार की कोशिश की घटनाओं में 67 परतिशत अकेले उत्तर प्रदेश में हैं ये उत्तर प्रदेश की संसद जो Women and Child Development Minister है स्मृति इरानी जी ने ये 19 जुलाई को ये ये पाकाइदा जबाब लिखकर देश की संसद में पेश किया है अधित्यनाथ जी अपरादियों को पकड़िये श्रिमती प्रियांका गांधी जी और कॉंग्रेस के कारे करताओं को नहीं जो उन पीडितों को सांत बना देने गए और श्रिमती प्रियांका गांधी ने ये कहा है जहां वो चुनार गैस हाउस में पुलिस के कस्टडी में नजर बंद है कि सोन भद्र में वो बड़े शांति प्रिये तरीके से चार लोगों के साथ जिनमें वो स्वम चोथी होंगी चार कॉंग्रेस के साथियों के साथ स्वम उनके वो केवल उस परिवार के आंसु पोंचने जाना चाहती हैं और जब तक सरकार इजाज़त नहीं देगी वो वहीं रहेंगी पूरे उत्तर प्रदेश के अंदर पूरे देश के अंदर इस प्रकार से विपक्ष के नेताओं को जबरन गिरफतारी पर भारी बेचेनी है पीड़ा है आवेश है उतेजना है और गरीबों को आदिवासियों को पीडितों को उत्तर प्रदेश में न्याए नाम की कोई चीज नहीं क्योंकि उत्तर प्रदेश अब अपराद प्रदेश बन गया है कानून का शाशन नहीं उत्तर प्रदेश में आदित्यनाथ जी का शाशन भी नहीं उत्तर प्रदेश में अब अब प्राधियों का शाशन चल रहा है ऐसा प्रतीत होता है क्या ऐसी सरकार को नैतिक आधार पर एक दिन भी अपने पद पर बने रहने का अधिकार है ये प्रशन हम उनके विवेक पर छोड़ कर उनसे पूछना चाहते हैं